ओम श्रीकृष्ण परमत्मने नमा श्रीमत भागवत कथा दृष्टान्त अने रहस्य डूंग्रेजी माराज कहे चे के नंद महुच्चव तो रोज करवो जुईये लोको वर्षमा एक जवार नंद महुच्चव करे चे सवारे चार थी साड़ा पांच सुधी मा नंद महुच्चव रोज उजबिये ब्रह्म मुरत्नों समय बहु पवित्र छे आपना शास्त्र मा लक्यू छे के राते दस वाग्या पची राक्षसो जागे छे अने सवारे चार वागे राक्षसो सुई जाए छे राक्षसो ने सवारे चार वाग्या पची पथारी मा सुई रहे थे राक्षस जे प्रातव कालमा ध्यान करूँ जैने बानसी सेवा करवी उत्र एटले इश्वर और सव प्राग्या उत्सव एटले इश्वर नू प्राग्या नंदों महोत्सव करवानो एटले शू पेड़ा वेजवाना ना ना आतो आननदनों अतिरे एक छे उत्सव तो रुदय मा थाए उत्सव नू प्रागट्य थाए जारे जारे त्यारे इश्वर चो तरफ होए और इश्वर प्रागट्य त्यारे थाए छे उत्सव एव न थी जारे मनुष्यना देहिमा हुवा छत्ता तेने देहिनू भान न रहे त्यारे समझूं कहवे इश्वर नो उत्सव मनववानो समय आवेवच जगत भुलाए और प्रभू प्रेम मां तनमाई था थाई तो आनल मले संसारना सुखदुखनी असर मनुपर न थाई ते माटे उत्सव करवानो छे देहिमा हुवा छत्ता देहिती आत्मने जुदो पाडवा माटे उत्सव करवानो छे देहमा होवा छत्ता देहा तिट आनलनो अनुबो करवो छे एटले उत्सव छे नंद मोहत्सव मां व्रजवासियो एवा घेला बन्या छे कोई ने देहनू भान नती हकिकत मां देह धर्म पुलाए त्यारे उत्सव सफर थाई परमात्माने रुदेमा पदरावाना परमात् प्रगट थाई एकले भूक तरस फुलाई जाई नंद मोहत्सव रोज करे तेने आखो दिवस आनन्द मा जाई परन्तु नंद मोहत्सव ने तयारी करिवी पड़े छे शरीर ने मथूरा बनाववू पड़े रुदे ने गोकूल बनाववू पड़े पच्छी नंद मोहत् माँ प्रगट थाई छे गो एकले इंद्रिय और कूल एकले समूँ गोकूल एकले इंद्रियोनों समूँ जाँ भेगो थाई छे रुदे छे शरीर ए मथूरा छे रुदे एक गोकूल छे नंद एक जीव छे आशरीर ने मथूरा बनाववानू रुदे गोकूल माँ बाल चाविये, तो आपनू शरीर मथूरा बने, रुदे गोकूर बने, पवित्र काया, एज मथूरा, शरीर मथूरा थाए, पचे रुदे गोकूर थेई जशे, परमात्मनी सेवा स्मरण करता रुदे पिगले छे, त्यारे रुदे गोकूर बने छे, औने आनन्द प्रक्ते छे, महाप्रभु जी आगना करी छे मधूरा अने मधूरा एकत छे मधूरा अधी पते अखिलम मधूरम मधू एटले मद अने रा एटले रक्षन मध थी जे शरीर नू रक्षन करे छे आ मध थी मानव शरीर ने साच्वे तेनू शरीर मधूरा बने छे मद बे जग्या है राख्यू छे काम सुख मा मद छे अने संपत्ति मा मद छे अब ये वस्तु मा मन फसाई जाई छे अब ये जग्या मा मन रूपी माखी फसाई जाई छे मन काम सुख नुचिंतन न करे द्रव्य सुख नुचिंतन न करे तो तन मथुरा जे उतरक बनी जाए मन काम सुख नुचिंतन करे तो मन बहु बगड़नु जाए काम सुख नुचिंतन करे तेनो तन बगड़े औने द्रव्य सुख नुचिंतन करे तेनो मन बगड़े शरीर कोई नुँ अम्मेश माटे शारू रेतू नथी शिरियते इती शरीरम बीजु बतो तो भले भगड़े पन मारु मन न भगड़े जे मन थी भक्ती करवानी छे ते मन बहु पवित्र राखवानु छेता मन ने जे साच्वे छे ते महान बने छे, मन सतत परमात्मानों ध्यान न करे तो वांदो नहीं, पन काम सुख अने द्रव्य सुख नू चिंत न करे तो मन धिरे धिरे शुद्ध थाई जाए छे, प्रभुए बे वस्तुव मां आसक्ती लाखी छे, स्त्री अने धन, आ बेमां आसक्त की रूपी महद छे, आ बिन्यती बचवानू छे, संपत्ती छे, शक्ती छे, भोगो प्राप्त थाया छे, छत्ता जिनूमन विशव मन न जाए, एक खरेकर सयम छे एक महात्मा केता, किटलाक लोकोना पैसा पत्थरा मा गया, किटलाक लोकोना पैसा प्रसात मा गया, तो किटलाक ना प्रईसा लब्ण मा गया, भक्ती सहली न थी, परस्त्री अने परसंपत्ती ने आसक्ती छुटे, पछी भक्ती आपड़ी साथे आवे, हरी ही ओम कर दो कर दो